प्रश्न चार, निम्नांकित पूर्णांकों को गुना करें। प्रश्न चार का पहला, तो पहला प्रश्न है पाँच को छः से गुना करना है, तो पाँच गुना छः लिखेंगे तो इसका उत्तर कितना आएगा? इसका उत्तर आएगा तीस। तो पाँच को छः से गुना करना है तो पाँच गुना छः लिख लेंगे, तो पाँच गुना छः कितना होगा? तीस। दूसरा, माइनस पाँच को किससे गुना करना है? सात से गुना करना है, तो माइनस पाँच गुना सात लिख लेंगे। माइनस पाँच को सात से गुना करना है तो माइनस पाँच गुना सात कितना होगा? तो सात पचे पैंतीस और सात प्लस में है, पाँच माइनस में है, तो प्लस माइनस क्या होगा? माइनस, यानी माइनस पैंतीस। तो माइनस पाँच गुना सात कितना होगा? माइनस पैंतीस। तीसरा, तीसरा है चार को, चार को किससे गुना करना है? माइनस आठ से। चार को माइनस आठ से गुना करना है तो चार गुना माइनस आठ लिखेंगे, चार गुना माइनस आठ, तो आठ चौक बत्तीस, चार प्लस में है, आठ माइनस में है, तो प्लस माइनस माइनस, तो कितना हो जाएगा? माइनस बत्तीस। चौथा में है माइनस तीन को, माइनस तीन को माइनस ग्यारह से गुना करना है, माइनस तीन गुना माइनस ग्यारह कितना हो जाएगा? माइनस तीन गुना माइनस ग्यारह, तो माइनस माइनस होता है प्लस, और ग्यारह तिया तैंतीस, तो माइनस तीन गुना माइनस ग्यारह हो जाएगा तैंतीस, क्योंकि ग्यारह भी माइनस में है, तीन भी माइनस में है, तो माइनस माइनस प्लस, यानी सिर्फ तैंतीस लिखेंगे। पांचवा, तो पांचवा प्रश्न है चार सौ बत्तीस को, चार सौ बत्तीस को शून्य के साथ गुना करना है, तो किसी भी संख्या को शून्य के साथ गुना करेंगे तो क्या आएगा? शून्य आएगा। छठा क्या है? शून्य को किसके साथ गुना करना है? माइनस चार सौ बत्तीस के साथ, तो शून्य गुना माइनस चार सौ बत्तीस क्या हो जाएगा? शून्य, क्योंकि शून्य के साथ कोई, कोई भी पूर्णांक को गुना करेंगे तो क्या आएगा? शून्य आएगा। तो यहाँ पे शून्य गुना माइनस चार सौ बत्तीस क्या हो जाएगा? शून्य।
सातवां प्रश्न, शून्य को शून्य से, तो शून्य को शून्य से गुना करेंगे तो क्या आएगा, शून्य आएगा। शून्य गुना शून्य क्या होगा, शून्य। अब प्रश्न पाँच हल करेंगे। प्रश्न पाँच है, निम्नलिखित को सरल करें। तो प्रश्न पाँच का पहला है माइनस पाँच गुना माइनस छः गुना दस, तो इसको गुना करना है, माइनस पाँच गुना माइनस छः गुना दस, इसको सरल करना है यानी गुना करना है, क्योंकि गुना का चिन्ह है। तो कितना होगा, छः पचे तीस, तीस गुना दस तीन सौ, कितना हो जाएगा तीन सौ। देखिए छः पचे तीस, तीस गुना दस तीन सौ, और माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, और दस भी यहाँ पे प्लस में है, ठीक है, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, यानी तीन सौ इसका उत्तर आएगा। दूसरा, दूसरा है माइनस तीन गुना तेरह, माइनस तीन गुना तेरह गुना माइनस सात, माइनस तीन गुना तेरह गुना माइनस सात, तो इसको गुना करेंगे तो कितना होगा, देखिए तो तेरह सते इक्यानवे, तेरह सते इक्यानवे, इक्यानवे तिया कितना होगा दो सौ तिहत्तर, इक्यानवे तिया दो सौ तिहत्तर। देखिए तेरह सते इक्यानवे, इक्यानवे गुना तीन करेंगे तो तीन गुना एक तीन, नौ तिया सत्ताईस, यानी दो सौ तिहत्तर, और तीन माइनस में है, सात भी माइनस में है, तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो इसका उत्तर आएगा दो सौ तिहत्तर। तीसरा माइनस पंद्रह गुना माइनस आठ गुना माइनस ग्यारह, तो ये प्रश्न है माइनस पंद्रह गुना माइनस आठ गुना माइनस ग्यारह, तीनों देखिए कोष्टक के अंदर है तो गुना में हुआ, तो इसको गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, तो पंद्रह अठी एक सौ बीस, एक सौ बीस और ग्यारह को गुना करेंगे, देखिए पंद्रह गुना आठ कितना हुआ एक सौ बीस, पंद्रह अठी एक सौ बीस, तो एक सौ बीस गुना ग्यारह, तो बारह गुना ग्यारह हो जाता है एक सौ बत्तीस, क्या होता है एक सौ बत्तीस, तो एक सौ बीस गुना ग्यारह यानी एक हज़ार तीन सौ बीस हो जाएगा। तो पंद्रह अठी एक सौ बीस, एक सौ बीस गुना ग्यारह करेंगे तो एक हज़ार तीन सौ बीस होगा। अब तीनों माइनस में है तो देखिए माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, प्लस माइनस माइनस, यानी माइनस एक हज़ार तीन सौ बीस इसका उत्तर होगा।
प्रश्न चार में है इक्कीस गुना नौ हजार आठ सौ पैंतालीस गुना शून्य गुना दो सौ चौंतीस। तो यहाँ पे इक्कीस को नौ हज़ार आठ सौ पैंतालीस से गुना करेंगे, फिर दो सौ चौंतीस से गुना करेंगे, फिर शून्य से गुना करेंगे। तो देखिए सब गुना में है तो शून्य भी आ गया साथ में, तो किसी के साथ गुना करने का कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जब शून्य गुना हो रहा है तो इसका उत्तर शून्य ही आएगा। क्योंकि अगर इससे इसको भी गुना कर दें और इसको भी गुना कर दें तो भी शून्य के साथ गुना होके क्या होगा, शून्य। तो किसी कोई भी संख्या अगर शून्य के साथ गुना होता है तो क्या आता है, शून्य। प्रश्न छः, सात को माइनस एक से गुना करें एवं बताएं कि प्राप्त परिणाम सात के योग का व्युत्क्रम है या नहीं। तो सात को किससे गुना करना है, माइनस एक के साथ, तो क्या आ जाएगा, माइनस सात। ठीक है, सात को माइनस एक के साथ गुना करना है तो क्या आएगा, माइनस सात आएगा। तो सात को माइनस एक से गुना करें एवं बताएं कि प्राप्त परिणाम सात के योग का व्युत्क्रम है कि नहीं। तो देखिए सात को माइनस एक से गुना करने पे क्या आया, माइनस सात। तो माइनस सात क्या है, सात का योग का व्युत्क्रम है, तो हम इसका उत्तर में हाँ लिखेंगे। इसका उत्तर क्या होगा, हाँ, यानी इसका उत्तर माइनस सात होगा और हाँ होगा, क्योंकि माइनस सात जो है सात के योग का व्युत्क्रम है। तो सात और माइनस एक को गुना करना है और बताना है कि प्राप्त परिणाम योग सात के योग का व्युत्क्रम है या नहीं। तो देखिए प्राप्त परिणाम, परिणाम क्या आया, माइनस सात, तो माइनस सात सात का व्युत्क्रम है, सात के योग का व्युत्क्रम है, माफ कीजिए माइनस सात क्या है, सात के योग का व्युत्क्रम है, तो इसका उत्तर हाँ होगा। प्रश्न सात, माइनस पाँच को माइनस एक से गुना करें एवं बताएं कि प्राप्त परिणाम पाँच के योग का व्युत्क्रम है या नहीं। तो पाँच को किसके साथ गुना करना है, माइनस एक के साथ। ये माइनस पाँच को माइनस एक के साथ गुना करना है। तो देखिए माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस पाँच गुना एक पाँच। तो माइनस पाँच को माइनस एक से गुना करना है और बताना है कि प्राप्त परिणाम पाँच के योग का व्युत्क्रम है या नहीं। तो इसका उत्तर नहीं देंगे। इसका उत्तर क्या होगा, इसका उत्तर में हो जाएगा नहीं। क्यों नहीं होगा, तो पाँच के योग का व्युत्क्रम माइनस पाँच होगा, लेकिन यहाँ तो पाँच आया है, इसीलिए ये पाँच के योग का व्युत्क्रम नहीं है। तो पाँच के योग का व्युत्क्रम क्या होता है? माइनस पाँच। तो यहाँ पे सिर्फ पाँच आया है यानी प्लस पाँच, तो इसीलिए इसका उत्तर नहीं होगा, क्योंकि पाँच के योग का व्युत्क्रम पाँच नहीं है, क्या होता है? माइनस पाँच होता है। पाँच के योग का व्युत्क्रम होता है माइनस पाँच, तो इसीलिए इसका उत्तर क्या होगा? नहीं होगा। प्रश्न आठ, रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। तो प्रश्न आठ का पहला क्या है? पचपन गुना तेईस बराबर खाली स्थान गुना पचपन। पचपन गुना तेईस बराबर रिक्त स्थान गुना पचपन। तो देखिए रिक्त स्थान को भरना है तो बराबर के बायां तरफ क्या है? पचपन गुना तेईस है और इधर सिर्फ पचपन है, तो यहाँ पे तेईस लिख देंगे तभी बराबर होगा, क्योंकि बराबर के बायां तरफ और बराबर के दायां तरफ दोनों तरफ कैसे बराबर होगा? तो देखिए पचपन को तेईस से गुना करें या तेईस को पचपन से गुना करें, उत्तर एक ही आएगा। दूसरा, खाली स्थान गुना बहत्तर बराबर बहत्तर गुना पंद्रह। तो रिक्त स्थान है उसको बहत्तर के साथ गुना करना है, तो बहत्तर गुना पंद्रह, देखिए इधर बहत्तर गुना पंद्रह है तो इधर भी पंद्रह लिखेंगे, यानी पंद्रह गुना बहत्तर और बहत्तर गुना पंद्रह बराबर होगा, तो यहाँ पे पंद्रह भर देंगे। तीसरा, तीसरा है माइनस इक्कीस, माइनस इक्कीस गुना माइनस अड़तीस बराबर माइनस अड़तीस गुना, तो माइनस इक्कीस को माइनस अड़तीस के साथ गुना किया गया, माइनस इक्कीस को माइनस अड़तीस के साथ यहाँ पे गुना किया जा रहा है, तो माइनस अड़तीस को किसके साथ गुना करेंगे? माइनस इक्कीस के साथ, तो यहाँ पे क्या भरेंगे? माइनस इक्कीस, क्योंकि दोनों तरफ बराबर होना चाहिए। देखिए माइनस इक्कीस गुना माइनस अड़तीस और इधर बराबर माइनस अड़तीस गुना माइनस इक्कीस होगा, तभी दोनों तरफ का उत्तर क्या आएगा? बराबर। चौथा में क्या है? माइनस अट्ठारह गुना रिक्त स्थान बराबर माइनस पंद्रह गुना माइनस अठारह। तो यहाँ पे देखिए माइनस पंद्रह गुना माइनस अठारह है, यहाँ पे माइनस अठारह गुना क्या भरेंगे? माइनस पंद्रह। तो यहाँ पे क्या भरेंगे? माइनस पंद्रह, तभी दोनों तरफ बराबर होगा, बराबर के दाएं तरफ और बराबर के बायां तरफ।
अब कह रहा है इनमें पर, प्रयुक्त गुण का भी उल्लेख करें। तो देखिए यहाँ पे जो भी, यहाँ पे कौन सा गुण लग रहा है, तो गुना का क्रम विनिमय गुण लगा है। देखिए पचपन गुना तेईस करें या तेईस गुना पचपन, तो यहाँ पे क्रम उल्टा हो गया, यहाँ पे पहले पचपन था, यहाँ पे बाद में पचपन है, लेकिन उत्तर तो दोनों का बराबर ही आएगा। तो पंद्रह गुना बहत्तर या बहत्तर गुना पंद्रह, उत्तर एक ही आएगा। माइनस इक्कीस गुना माइनस अड़तीस या माइनस अड़तीस गुना माइनस इक्कीस, उत्तर बराबर ही आएगा, बस क्रम इधर से उधर कर दिया गया है। उसी तरह इसमें भी माइनस अठारह गुना माइनस पंद्रह या माइनस पंद्रह गुना माइनस अठारह, उत्तर क्या आएगा, एक ही, एक दोनों का बराबर ही होगा। तो ये कौन सा नियम है, तो लिखेंगे पूर्णांकों पूर्णांकों पर गुना का क्रम विनिमय, क्रम विनिमय नियम। तो पूर्णांकों पर गुना का क्रम विनिमय नियम, ये कौन सा नियम है, गुना का क्रम विनिमय नियम। प्रश्न नौ, रिक्त स्थानों की पूर्ति करें तथा प्रयुक्त गुण का उल्लेख करें। तो प्रश्न नौ का पहला क्या है, तेईस गुना चौबीस, तेईस गुना चौबीस गुना पच्चीस बराबर तेईस गुना चौबीस गुना खाली स्थान है। तो यहाँ पे देखिए बराबर के बायां तरफ तेईस गुना चौबीस गुना पच्चीस है, यहाँ पे बराबर के दायां तरफ तेईस गुना चौबीस है, तो इधर भी पच्चीस लिख देंगे क्योंकि दोनों तरफ बराबर होना चाहिए, तीनों गुना में है। तो इधर भी देखिए कब बराबर होगा, जब यहाँ पे पच्चीस लिखेंगे, क्योंकि इधर भी पच्चीस, यहाँ इधर पच्चीस है और इधर देखिए पच्चीस नहीं था, तो यहाँ पे पच्चीस लिख लेंगे। अब इधर इसमें कौन सा गुण लग रहा है, तो देखिए यहाँ पे तेईस गुना चौबीस को पहले गुना करना है क्योंकि कोष्टक के अंदर है, फिर पच्चीस से गुना करना है, और यहाँ पे चौबीस गुना पच्चीस को पहले गुना करना है, फिर तेईस से गुना करना है। तो ये है गुना का साहचर्य गुण, यानी गुना का साहचर्य नियम या गुण। तो इस तरह यहाँ पे क्या भरेंगे, पच्चीस। दूसरा, दूसरा में है माइनस बेरासी गुना सत्ताईस, गुना रिक्त स्थान बराबर माइनस बिरासी गुना सत्ताईस गुना इकहत्तर, इस तरह लिख लेंगे। तो यहाँ पे देखिए माइनस बिरासी गुना सत्ताईस है, यहाँ पे माइनस बिरासी गुना सत्ताईस गुना इकहत्तर है और सत्ताईस गुना इकहत्तर कोष्टक के अंदर है। तो देखिए इकहत्तर इधर है, इकहत्तर इधर नहीं है, तो इकहत्तर यहाँ पे भर देंगे, क्योंकि माइनस बिरासी गुना सत्ताईस इधर भी है, माइनस बिरासी गुना सत्ताईस इधर भी है और यहाँ पे इकहत्तर है, तो तीनों गुना में है, तो इधर भी तीनों गुना में होना चाहिए। अब यहाँ पे ये कौन सा गुण है, तो गुना का साहचर्य गुण, क्योंकि यहाँ पे माइनस बिरासी गुना सत्ताईस को पहले गुना करना है, फिर इकहत्तर के साथ गुना करना है, और यहाँ पे यहाँ पे सत्ताईस और इकहत्तर को पहले गुना करना है, फिर माइनस बिरासी के साथ गुना करना है। तीसरा तीसरा क्या है, रिक्त स्थान गुना माइनस सैंतीस कोष्टक बंद, फिर गुना बासठ बराबर माइनस पंद्रह गुना माइनस सैंतीस गुना बासठ। तो इस तरह से दिया हुआ है। तो यहाँ पे माइनस सैंतीस और बासठ को देखिए पहले गुना किया गया है, यानी कोष्टक के अंदर है, तो इसको पहले गुना करना है, फिर माइनस पंद्रह के साथ गुना करना है। यहाँ पे यहाँ पे बासठ है, माइनस सैंतीस है, देखिए यहाँ माइनस पंद्रह है, तो यहाँ पे क्या भर देंगे, माइनस पंद्रह, क्या भरेंगे, माइनस पंद्रह। अब दोनों तरफ बराबर होगा, तो रिक्त स्थान में हम क्या भरेंगे, रिक्त स्थान में माइनस पंद्रह भरेंगे। तो ये कौन सा गुण है, गुना का साहचर्य गुण। कैसे, तो माइनस पंद्रह गुना माइनस सैंतीस, देखिए बड़ा कोष्टक के अंदर है, यानी कोष्टक के अंदर है, तो ये दोनों पहले गुना होगा, फिर बासठ के साथ गुना होगा, और यहाँ पे माइनस सैंतीस गुना बासठ पहले गुना होगा, फिर माइनस पंद्रह के साथ गुना करेंगे। चौथा में क्या है, माइनस बहत्तर, माइनस बहत्तर गुना माइनस इक्यावन गुना माइनस पैंतीस बराबर माइनस बहत्तर गुना खाली स्थान गुना माइनस पैंतीस, इस तरह लिख लेंगे। तो माइनस बहत्तर और माइनस इक्यावन यहाँ पे कोष्टक के अंदर है, और फिर माइनस पैंतीस है गुना में। यहाँ पे देखिए माइनस बहत्तर है, माइनस पैंतीस है, तो माइनस इक्यावन नहीं है, तो यहाँ पे क्या लिख लेंगे, माइनस इक्यावन।
ठीक है, तो ये गुना का साहचर्य गुण है क्योंकि यहाँ पे माइनस बहत्तर और माइनस इक्यावन को पहले गुना करना है क्योंकि कोष्टक के अंदर है, फिर माइनस पैंतीस के साथ गुना करना है। और यहाँ पे माइनस इक्यावन और माइनस पैंतीस को पहले गुना करना है, फिर माइनस बहत्तर के साथ गुना करना है। तो उत्तर तो दोनों का बराबर ही आएगा। तो ये कौन सा गुण है, तो लिखेंगे यहाँ पे, तो कह रहा है कि प्रयुक्त गुण का उल्लेख करें, तो लिख लेंगे गुना का, गुना का साहचर्य, गुना का साहचर्य गुण। तो यहाँ पे गुना का साहचर्य गुण प्रयुक्त हो रहा है प्रश्न नौ में, तो इस तरह हम लिख लेंगे यहाँ पे।